Hello students, I hope and pray all well at your end. तो आज हम आपकी Hindi पाठ्यपुस्तक में से अगला पाठ अर्थात पाठ ग्यारह चांदी का जूता पढ़ेंगे। चांदी का जूता एक मुहावरा है जिसका अर्थ है रिश्वत देना, giving bribe which is very bad thing. तो इस कहानी में किसने किसको क्या रिश्वत दी जानने से पहले इस पाठ का परिचय पढ़ते हैं। पृष्ठ संख्या बानवे, नाइन्टी टू। पाठ ग्यारह, चांदी का जूता। इस व्यंग्य परक कहानी में, व्यंग्य परक होता है सार्केस्टिक, तो इस व्यंग्य परक कहानी में लेखक ने दहेज जैसी विकराल सामाजिक समस्या पर करारा व्यंग्य किया है। दहेज क्या होता है? डॉरी। और विकराल सामाजिक समस्या का मतलब है जो विकराल होता है भयंकर, और सामाजिक समस्या सोशल इविल और प्रॉब्लम पर करारा व्यंग्य किया है। कन्या कितनी भी सुशिक्षित मतलब वेल एजुकेटेड, सुयोग्य कैपेबल और सुंदर मीन्स ब्यूटीफुल क्यों ना हो, माता पिता दहेज के बंधन से मुक्त नहीं हो पाते। इस सामाजिक अभिशाप ने, अभिशाप क्या होता है? कर्स, सोशल कर्स ने भारतीय समाज की आदर्श परंपरा की जड़ें हिला दी हैं। तो परंपरा क्या होती है? ट्रेडिशन। तो ये जो दहेज की ब्यूटीफुल ट्रेडिशन थी उसकी, उसको हिला दिया है, मतलब उसको badly shaken you can say. So आगे है कन्फ्यूशियस का कथन, जिसे आप स्वयं पसंद नहीं करते उसे दूसरों पर मत थोपिए। Very good thought it is. It means which thing we don't like for ourselves shouldn't be imposed upon others too. Okay, let's start the story now. संयोग की बात थी, मैं जिस दिन अपने वकील मित्र शिवराम के घर पहुंचा, उसी दिन मेरे मित्र के पुत्र की वर्षगांठ धूमधाम से मनाई जा रही थी। तो भोज में निमंत्रित व्यक्तियों में वेंकटेश्वर राव को देखकर मेरी बाँछें खिल गईं। मतलब उनके जो वहाँ पे उसके अपने जो फ्रेंड था वकील मित्र शिवराम, जब उनके घर लेखक पहुँचते हैं तो वहाँ पे उनको एक अपना और परिचित मिला जो उनका बहुत अच्छा मित्र था जिसका नाम है वेंकटेश्वर राव। उनको देखकर उनकी बाँछें खिल जाती हैं। तो बाँछें खिलना एक मुहावरा है, मतलब बहुत प्रसन्न होना।
वे एकदम उछलकर मुझसे गले मिले और कुशलता संबंधी प्रश्नों की बौछार कर दी। तो मतलब उसकी जो वेल बीइंग के बारे में पूछने लगे, कुशलता के बारे में भी कैसे हाल चाल है, काफ़ी देर बाद मिले थे। दूसरे दिन प्रातः मित्र का न्योता पाकर, न्योता क्या होता है? इनविटेशन, निमंत्रण, मैं नाश्ता करने उसके घर पहुँचा। सर्वप्रथम विलायती व कीमती अल्सेशियन सोनी ने, तो ये उनका पेट है, पेट डॉग, ने हमारा स्वागत इस तरह किया मानो वह यह जानती हो कि मैं उसके मालिक का अभिन्न मित्र हूँ। अभिन्न जो उससे भिन्न ना हो, मतलब उसका वेरी क्लोज फ्रेंड। बाथरूम में, बाथरूम से सर पहुँचते हुए वेंकटेश्वर राव सीधे बैठक में आ पहुँचा। पंखा चलाया, अखबार हाथ में थमाकर कपड़े पहनने के लिए शयन कक्ष में चला गया। शयन कक्ष मतलब बेडरूम में। बैठक इस प्रकार सजाई गई थी मानो फिल्मी शूटिंग करने के लिए अभी अभी तैयार किया गया सेट हो। तो beautifully it was decorated, it means. मैं मन ही मन अपने मित्र की पत्नी की अलंकार प्रियता की प्रशंसा करने लगा, साथ ही उससे अपनी घरवाली की तुलना भी करने लगा। तो comparison will always be there. तो दीवारों पर सुप्रसिद्ध कलाकारों की पेंटिंग सुशोभित थी। मैं सोचने लगा कि हॉस्टल में रहते समय वेंकटेश्वर राव कैसा लापरवाह रहा करता था। लापरवाह मतलब वेरी केयरलेस। तो आज उसकी रुचि में ऐसा भारी परिवर्तन कैसे हुआ? वह सदा अपनी चीज़ें अस्त व्यस्त रख छोड़ता था, उन्हें करीने से सजाने की उसकी आदत ही ना थी। तो ये जो राइटर हैं मे बी उसके रूममेट थे, तो उसकी जो हैबिट्स थी, उनकी जो आदतें थी अपने फ्रेंड की, उनको अच्छी से ये लेखक परिचित थे। तो उन्होंने कहा ये इतना केयरलेस इंसान अब इतना सिस्टमेटिक कैसे हो गया? तो अब क्योंकि उसका घर और उसकी जो ड्राइंग रूम था, बैठक मतलब ड्राइंग रूम जो था बहुत वेल डेकोरेटेड था और बड़ा ही अरेंज्ड था सब, हर चीज़। मैं चिढ़कर उसे लाख समझाता, तो वो अपने हॉस्टल के टाइम की बातें याद कर रहे हैं। मैं उसे चिढ़कर लाख समझ समझाता, किंतु उसकी लापरवाही में कोई परिवर्तन ना देख मैं भी हार मान चुका था। कभी कभी कहा करता था, यार तुम्हारी घरवाली ही शायद तुम्हें बदल सकेगी। अचानक मुझे स्मरण हो आया कि वेंकटेश्वर राव में तो कोई परिवर्तन ना हुआ होगा, यह उसकी श्रीमती रमा की सुरुचि का परिचय है। वाह, रमा तो सौंदर्य की आराधिका होगी। आराधिका कौन होता है? पूजा करने वाली। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं प्रेज करने वाली, मतलब वो खुद उसके मन में आ, मतलब सौंदर्य के प्रति उसकी अच्छी रुचि होगी, तभी वो अपने घर को सजा कर रखती हैं।
तो भाई साहब नमस्ते, शायद आप रास्ता भूल गए हैं जो हमारे घर आए। रमा एक सांस में कह गई। तो अभी वो अपनी थॉट्स में था लेखक तो इसी दौरान जो उनके मित्र थे वेंकटेश्वर राव, उनकी पत्नी वहाँ आती हैं और उन्हें विश करती हैं और उसके बाद खुश होती हैं कि आप हमारे घर आए। मैं ब्लिट्स को तिपाही पर रखते हुए दृष्टि उठाई। तो ब्लिट्स जो था न्यूज़पेपर का नाम उस जम, उस ज़माने का मे बी पॉपुलर न्यूज़पेपर था। तो लेखक ने ब्लिट्स को तिपाई होता है, वो स्टूल you can say और टेबल पर रखकर दृष्टि उठाई तो देखता क्या हूँ, सामने हाथ जोड़े हंसमुख रमा खड़ी हैं। मैंने उठकर अभिवादन का प्रत्युत्तर दिया तो टिकट्स दिखाई लेखक ने भी, वो खड़े होकर उन्होंने उस उनके जो ग्रीटिंग्स थी उनको एक्सेप्ट किया और उत्तर दिया उनका। <clears throat> तभी रमा पूछ बैठी, आप सुरेश की शादी में क्यों नहीं आए? हमने तो आपका बहुत इंतज़ार किया। क्या सुरेश की शादी हो गई? मुझे न्योता कहाँ मिला जो चला आता? निमंत्रण पत्र तो भेजा नहीं, उल्टे मुझ पर दोषारोपण कर रही हो। वाह, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। तो लाइट मूड में लेखक उनसे कह रहे हैं ये बात। तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे भी एक मुहावरा है या लोकोक्ति है you can say. तो इसका भी अर्थ है कि गलती किसी की और थोपनी किसी पर। तो आप क्या कह रहे हैं, हमने तो पहली किश्त में ही कार्ड आपके नाम पोस्ट कर दिया था। हो सकता है रमा जी, पर मुझे मिलता तब ना मैं आता। भी हो सकता है आपने पोस्ट किया पर मुझे नहीं मिला। सच कह रहा हूँ, मेरे नाम कोई निमंत्रण नहीं आया। मैंने अपनी तरफ से पूरी सफाई देने की कोशिश की। शायद रमा के तर्क के सामने मैं हार बैठता, तभी वेंकटेश्वर राव ने प्रवेश करके मेरी रक्षा की। तो अदरवाइज इनकी आर्ग्यूमेंट चलती रहती, तो इन बिटवीन जो उनके मित्र थे वेंकटेश्वर राव वहाँ पे आ गए, तो लेखक कह रहे हैं कि हमारी वहीं पे ये बातचीत स्टॉप हो गई। रमा नाश्ते का प्रबंध करने भीतर चली गई। थोड़ी देर बाद भीतर से बुलावा आया। भोजनालय में गुड़िया जैसी सुंदर कन्या तश्तरियों में मिठाइयाँ सजा रही थी। तो भोजनालय जो उनका डाइनिंग रूम था, तो उनकी जो ब्यूटीफुल जो डॉटर इन लॉ थी उसके लिए उन्होंने जो लेखक ने शब्द का प्रयोग किया, गुड़िया जैसी सुंदर कन्या। तो तश्तरियाँ क्या होती हैं, dish plates you can say. तो उसमें स्वीट्स वगैरह सजा रही थी।
वेंकटेश्वर राव ने अपनी बहू का परिचय कराया। यह सीमा मेरी पुत्र वधु मीन्स डॉटर इन लॉ जानते हो, इसने एमए प्रथम श्रेणी में किया है। विश्वविद्यालय भर में यह प्रथम आई। इसे स्वर्ण पदक भी प्राप्त हुआ है। स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल। तो वो अपनी बहू की, अपनी डॉटर इन लॉ की प्रेस कर रहे हैं। फिर फिर राव ने अपनी पुत्र वधु से कहा, बेटी, चाचा को जरा वह पदक तो दिखलाओ। सीमा को शायद पदक दिखाना पसंद ना था। वह सर झुकाए चाय के प्याले मेज पर लगा रही थी। रमा दौड़कर बैठक में गई। अलमारी से पदक लाकर उसने मेरे हाथ में थमा दिया। भैया, हमारी बिरादरी में आज तक किसी ने स्वर्ण पदक प्राप्त नहीं किया। अपनी सीमा पर हमें गर्व है। यह तो रात दिन पढ़ती है, पीएचडी भी कर रही है, कहती है कि मैं डीलिट भी करूँगी। मुझे डर है कि रात दिन जागने पर बहू की तबीयत कहीं बिगड़ ना जाए। मैं लाख समझाती हूँ कि बहू तुम आराम करो, लेकिन हमारी बात सुनती नहीं। रसोई बनाती है, खाना परोसती है, ससुर की सेवा करती है, साथ ही कॉलेज में पढ़ाती भी है। भाभी, तब कोई रसोईया क्यों नहीं रख लेती? रसोईया मीन्स कुक। कमाने वाली बहू से काम लेना तो ठीक नहीं है, लोग क्या सोचेंगे? मैं भी सोचती हूँ, लेकिन मुझे अपने हाथ का खाना ही अच्छा लगता है। काम भी क्या है, चार जने हैं, आखिर हमारा भी तो समय कटना चाहिए। काम करने से तबीयत भी अच्छी रहती है। रमा, झूठ बोलने की भी हद होती है। तो अब ये वेंकटेश्वर राव बोले, ये पराये थोड़े ही हैं यार। असली बात यह है कि रमा रसोइये के पीछे खर्च करना बेकार मानती है। मैंने एक दो नौकर रखे भी, पर कोई ना कोई बहाना बनाकर इसने भगा दिया, वेंकटेश्वर राव ने कहा। तुम सारा दोष मुझ पर क्यों मढ़ते हो? तुम्ही ने तो एक दिन नौकर को किसी काम का नहीं बताया, इसलिए मैंने हटा दिया, वरना मेरा क्या जाता है। कमाने वाले तुम हो और खर्चने वाले भी तुम ही हो। मैं आराम से बैठ जाती हूँ, मुझे क्या पड़ी है हाथ चलाने की। रमा खींच उठी। मैंने बीच बचाव के ख्याल से समझाया, अपना काम खुद करने में बुरा क्या है? भाभी का समय भी कटेगा और तुम लोगों को बढ़िया खाना भी मिलेगा। जब वे स्वयं खाना बनाने को तैयार हैं तो तुम रोकने की क्यों सोचते हो?
अगर वह खुद बना ले तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मगर बेचारी बहू से सारा दिन काम लेती है। तो अब जो वेंकटेश्वर राव हैं, वे सारी सच्चाई बता रहे हैं। तो उनको ये अच्छा नहीं लगता कि इस समय उनकी जो पत्नी है झूठ कह रही हैं कि वे काम करती हैं, वास्तव में वे अपनी पत, अपनी बहू से ही सारा काम लेती हैं। उसे पढ़ने की फुर्सत नहीं मिलती। जब वह छः सौ रुपये मासिक कमा कर लाती है तो उसमें से एक सौ रुपये रसोइये के पीछे खर्च करने में क्या हर्ज है? अगर अशिक्षित बहू घर आती तो क्या होता? मतलब यदि अब ये पढ़ी लिखी है और कमाती भी है बहू तो उस ज़माने में छः सौ रुपये की एक अच्छी वैल्यू होती थी। तो उसके मित्र कह रहे हैं कि यदि ये पढ़ाती ना होती और नौकरी ना करती होती तब भी तो हम गुजारा करते। अब तो वो छः सौ रुपये कमा कर लाती है तो उसमें से सौ रुपया हम रसोइये को दे भी देंगे तो क्या होगा? मेरे भाई के घर की हालत जानते हो, वे पचास हज़ार रुपये दहेज लेकर मैट्रिक पास बहू को घर लाए। मैट्रिक मतलब टेंथ पास। वह रानी की तरह बैठी रहती है, परोसने तक का काम नहीं करती। परोसना मतलब सर्व करना, खाना सर्व तक नहीं करती। कोई उसे छोटा मोटा काम बता दे तो कहती है आ, मेरे पिताजी ने इसलिए पचास हज़ार रुपये नहीं दिए हैं कि मैं आपके घर बेगारी करूं। बेगारी का मतलब होता है बिना पैसे काम करना। आ, वे रुपए बैंक में जमा कर दो, जो ब्याज मिले, ब्याज क्या होता है, इंटरेस्ट, उससे नौकर चाकर रख लो। मतलब अच्छी सुनाती थी वो बहू, क्योंकि वो दहेज लाई थी, पैसे लाई थी। आखिर मेरी बहू तो ऐसी नहीं, बेचारी अपना एक भी मिनट आराम करने में नहीं बिताती। समझो कि यह हमारी खुशकिस्मती थी कि ऐसी बहू हमें मिली। तो वेंकटेश्वर राव अपनी बहू की बहुत तारीफ कर रहे हैं। पति को बहू की तारीफ के पुल बांधते देख, तारीफ के पुल बांधना भी मुहावरा है, मीन्स बहुत अधिक प्रशंसा करना। तो जब वो बहुत ज़्यादा उनकी अपनी बहू की तारीफ सुनती हैं अपने पति से तो उनको अच्छा नहीं लगता, रमा को अच्छा नहीं लगता। वह तनकर बोली, मैं ही चाकरी करने के लिए पैदा हुई थी ना, हुई हूँ ना। चाकरी मतलब नौकरी करने के लिए, मतलब आपकी नौकर बनने के लिए। मेरे बाप दादे ज़मींदार थे। तो she wants to से कि मैं भी जो थी अच्छे घराने से हूँ, ज़मींदार रिच फैमिली से हूँ, बिलोंग करती हूँ। हमारे मायके में नौकर चाकर गाड़ी वाड़ी सब कुछ थी, लेकिन मैं यहाँ क्या भोग रही हूँ। बात बढ़ते देख वेंकटेश्वर राव के साथ मैं बैठक में आ गया। वेंकटेश्वर राव ने सिगरेट का केस आगे बढ़ाते हुए कहा, यार मैं जानता हूँ तुमने सिगरेट पीना छोड़ दिया है, पर मेरी कसम तुम एक सिगरेट तो पी लो, नहीं मत कहो वरना मुझे दुख होगा। मैं उस हालत में राव को अप्रसन्न नहीं करना चाहता था। आ, सिगरेट जलाकर कश लेते हुए मैं सोचने लगा कि राव के घर में नाहक तनाव आ गया। तनाव मतलब टेंशन।
तो मतलब टेंस्ड माहौल हो गया उनके घर का। राव ने ऐश ट्रे लाकर तिपाई पर रखा। मेरी उत्सुकता जगी। वह चांदी का बना था, तो वो जिसमें वो उसकी जो ऐश गिरानी थी, तो उस ट्रे जो थी वो चांदी सिल्वर की बनी हुई थी। उल्टे पैर के जूते की आकृति का था, तो आप you can see in picture. तो मतलब जैसे उल्टा मतलब लेफ्ट जो फीट था उसकी शेप की वो जो ऐश ट्रे थी। इस किस्म का ऐश ट्रे मैंने पहली बार देखा था। मैंने पूछा, यार तुमने इसे कहाँ से खरीदा? राव दार्शनिक की भांति गंभीर हो गया। दार्शनिक क्या होता है? जो बड़ा ही थॉटफुल है, जैसे कि फिलोसोफर, तो वो बड़ा बहुत सीरियस हो गए। फीकी मुस्कान उनके चेहरे पर खिल उठी, मतलब he was unhappy. दोस्त, मैं तुमसे क्या छिपाऊं, यह ऐश ट्रे मेरे थोथे आदर्शों का उपहास करने वाला अविस्मरणीय चिन्ह है। मतलब उसको इसके इससे रिलेटेड जो इस ऐश ट्रे से रिलेटेड सारी कहानी उनके दिमाग में आ जाती है और वो क्या कहते हैं कि मैं बड़ा आदर्शवादी था, मतलब I was having following values, पर अब क्या हुआ, आ, मुझे लग रहा है कि आ, ये सब मेरी एक मतलब मैं कह, कहता कुछ था, कहता कुछ हूँ और करता कुछ हूँ, मतलब मैं उनको फॉलो नहीं करता, तो इसलिए वो ऐसा सोच रहे हैं। तुम जानती हो हमने कॉलेज तुम जानते हो हमने कॉलेज में पढ़ते समय शपथ ली थी कि हम भूलकर भी दहेज ना लेंगे। हम यह भी जानते हो हमने अपने विवाह के समय इसका पालन भी किया, पर क्या करूं, क्या बताऊं, जब मेरे पुत्र सुरेश के विवाह का प्रश्न उठा तब मैंने बिना दहेज के एक मित्र की कन्या के साथ रिश्ता पक्का किया। मेरी श्रीमती जी को वह रिश्ता पसंद नहीं आया। कई अच्छे परिवारों की लड़कियों के पिताओं ने मेरे घर की अनेक बार परिक्रमाएं की। परिक्रमाएं मतलब चक्कर लगाए, मतलब क्योंकि जो उनका पुत्र था वो सुयोग्य होगा, अच्छा होगा, तो जो लड़की के पिता थे, लड़कियों के पिता थे, वो चाहते थे कि हमारी बेटी की शादी इनके बेटे से हो जाए, तो इसलिए उन्होंने बहुत बार उनसे मिलने की कोशिश की। किंतु देवी रमा उन भक्तों की दक्षिणा पर प्रसन्न नहीं हुई। तो again this is sarcastic comment. तो वो कह रहे हैं मित्र जो वेंकटेश्वर राव हैं, वो कह रहे हैं कि मेरी जो पत्नी लाइक देवी, वो अपने भक्तों की उनकी जो भी वो मतलब कह दहेज में वो डिमांड कर रही थी कि मुझे ये चाहिए, तो वो नहीं फुलफिल कर पाए, तो इसलिए वो प्रसन्न नहीं थी उनसे। आखिर मैंने यह रिश्ता तय किया। रमा ने सीमा को देखा, पसंद किया, रिश्ता पक्का भी हो गया, निमंत्रण पत्र भी छप गए, मतलब इनविटेशन कार्ड्स। विवाह में केवल पंद्रह दिन रह गए थे। रमा।
रमा सोच रही थी कि सीमा के पिता सिविल सप्लाई अफसर हैं। उन्होंने दोनों हाथों से खूब कमाया होगा मतलब ब्राइब भी ली होगी। बिना मांगे हज़ारों की दक्षिणा मिल जाएगी। आखिर ना मालूम कैसे उसके कानों में यह भनक पड़ी कि सीमा के पिता बड़े ही भद्र पुरुष हैं और ईमानदार हैं। तो उसको कहीं से पता चल गया कि वो रिश्वत लेने वाले व्यक्ति नहीं है, बड़े ही ऑनेस्ट हैं। तो उन्होंने अपना जो भी, जिस भी पोस्ट पर थे, उन्होंने बहुत ही ईमानदारी से अपना काम किया है। उन्होंने कभी रिश्वत नहीं ली, इसलिए वह विवाह ठाठ से तो करेंगे, किंतु दहेज में एक भी पैसा ना देंगे, क्योंकि वो बुराई बुराई को फॉलो नहीं करना चाहते, उसके डेडली अगेंस्ट है, ना बुरा करते हैं ना बुरा फॉलो करते हैं, ना करना चाहते हैं। तो इसलिए वो दहेज भी ना देंगे, क्योंकि दहेज भी जो है कि इविल है। जब सुंदर, सुशील एवं योग्य कन्या कन्या को हम कन्यादान की रस्म अदा कर सौंपते हैं तो दक्षिणा क्यों चुकाएं? तो ये उनकी थॉट थी, मतलब सीमा के फादर की, पिता की, कि जब हमने इतनी सुयोग्य, सुंदर और सुशील कन्या दे दी तो इसके बाद भी आपको और क्या दक्षिणा चाहिए। मैंने भी कभी सीमा के पिता से दहेज की मांग नहीं की थी। रमा मुझ पर दबाव डालने लगी कि मैं सीमा के पिता से दहेज की रकम की बात पक्की कर लूं। आखिर मैं विवश हो गया। तो जो आदमी हैं वो अपनी कई बार अपनी पत्नियों के आगे विवश हो जाते हैं, मजबूर हो जाते हैं। तो ये भी मजबूर हो गए और झिझकते हुए, मतलब हेजिटेटिंग, मैंने सीमा के पिता के कानों में वह बात डाल दी कि हमें दहेज चाहिए। मैंने सिर्फ इतना ही कहा, भाई साहब, कई लोग लाख दो लाख रुपयों के दहेज का लोभ दिखाते मेरे घर आए, लेकिन मैंने उन सभी रिश्तों को ठुकरा दिया। मैं सिर्फ लड़की को योग्य, सुशील और सुंदर देखना चाहता था, लेकिन मेरी श्रीमती कुछ और ही सोचती हैं। मैं यही कहूँगा कि हम दोनों परिवारों की प्रतिष्ठा को ध्यान में रखते हुए, प्रतिष्ठा मतलब रेप्यूटेशन को ध्यान में रखते हुए उचित रकम अवश्य दें। तो उन्होंने इनडायरेक्ट वे में किसी भी ढंग ढंग से अपनी पत्नी की जो इच्छा थी वो जाहिर कर दी अपने आ, मतलब उनके सीमा के पिता के सामने। ये शब्द कहकर मैं घर लौट आया। वो भले मानुष थे मानुस थे, मुझ पर नाराज़ भी नहीं हुए। लेकिन मैंने घर लौटकर रमा को सूचना दी कि अच्छी खासी रकम दहेज में मिल जाएगी, तुम फिक्र मत करो। विवाह के दिन तक रोज वह मुझे तंग करती रही कि तुमने यह क्यों नहीं कहा कि पचास हज़ार रुपये का दहेज मिलने पर ही हम आपकी कन्या को ब्याहेंगे। तो उसको अभी भी शक था कि शायद हमें पैसे ना मिलें।
मैंने एक सप्ताह बाद सुना कि सीमा के पिता ने राइस मिल्स एसोसिएशन के सदस्यों को अपने घर बुलाया था। राइस मिल्स एसोसिएशन ने कन्या को एक सुंदर बहुत बड़ा चांदी का बर्तन भेंट किया, आ, मतलब बिग सिल्वर पॉट। वही बर्तन हमें दहेज में प्राप्त हुआ। तो उसके पिता ने अपनी बेटी को जो गिफ्ट मिला था वह उसके दहेज में भी दे दिया। मेरी श्रीमती जी ने विवाह संपन्न होते ही वह बर्तन लेकर कमरे में सुरक्षित रख दिया। मुझे अलग से बुलाकर बर्तन का ढक्कन खोला। उसकी आँखें विस्मय से चमक उठी। विस्मय मतलब हैरानी से, सरप्राइज्ड। नोटों के बंडलों से वह बर्तन भरा हुआ था। तो that pot was filled with full with money you can say. Rama ने सारे बंडल ज़मीन पर उंडेल दिए। उसमें कुल मिलाकर साठ हज़ार एक सौ सोलह रुपए थे। तो वो पचास हज़ार चाहती थी, अब उसको मोर देन सिक्सटी थाउज़ेंड मिल रहे हैं। रमा सीमा के पिता की उदारता की प्रशंसा करती रही। वे सभी नोट एकदम नए थे। मुझे तो डर लगा कि कहीं वे जाली नोट तो नहीं। तो वो हैरान थे जो वेंकटेश्वर राव की उन्होंने इतने इतना सारा धन दे दिया हमें, तो कहीं ये नकली जाली मतलब नकली नोट तो नहीं। रमा रुपयों के बंडलों को एक बक्स में, बक्स मतलब बॉक्स में या you can say suitcase में सजाने लगी। मैंने बर्तन में हाथ डाला तो कोई और चीज़ हाथ लगी। वह चांदी का जूता था। तो उसमें नीचे नोटों के बंडलों के नीचे एक सिल्वर शू भी पड़ा था, चांदी का जूता। मेरे समधी ने वह जूता मेरे सिर पर नहीं, दिल पर मारा था। तो लेखक कह रहे हैं, तो ये मैंने जैसे आपको बिगनिंग में भी बताया, चांदी का जूता क्या होता है, रिश्वत देना या लेना। तो यहाँ पर क्योंकि लेखक ने डिमांड करके उससे दहेज लिया था, मनी ली थी, तो उसको लग रहा था लेखक को कि जो उनके समधी मतलब लड़की के पिता हैं, उन्होंने उसके इनडायरेक्ट वे में नोटों के साथ ये जो चांदी का जूता मुझे दिया है, ये मेरे सिर पर नहीं मारा बल्कि मेरे दिल पर मारा, मतलब उनको मतलब पूरी तरह से उनके दिल पर उसका प्रभाव पड़ा है। So this was a nice and inspirational story. पुराने समय में बच्चों माता पिता अपनी कन्या के विवाह के अवसर पर भेंट स्वरूप अपने सामर्थ्य के अनुसार कुछ उपहार या धन दौलत दिया करते थे। वैसे भी बेटी को खाली हाथ विदा करना शुभ नहीं माना जाता था, पर कालांतर में दहेज लोभी कुछ जाहिल लोगों ने लड़की वालों से भारी भरकम दहेज की मांग आरंभ करके इस सुंदर परंपरा को अभिशाप में बदल दिया।
दहेज के इस अभिशाप के कारण आज भी अनेक सुंदर, सुशिक्षित कन्याओं के माता पिता भी उसके विवाह के नाम पर भयभीत हो उठते हैं। तो मेरे अनुसार इस कुप्रथा को रोकने के लिए आज के नवयुवक, नवयुवतियों को दृढ़ता से यह कदम उठाना चाहिए कि हम वहाँ हरगिज़ शादी नहीं करेंगे जहाँ दहेज के लेन देन की बातें होंगी। This would be a great and revolutionary resolution indeed. तो आज मैं आप सबको भी इस विषय पर आपके थॉट्स के साथ छोड़ती हूँ। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे इस पाठ के अभ्यास कार्य के साथ। So keep learning good things and good bye. God bless.